रोहन स्कूल जा रहा था, जाते जाते काफी लेट हो गया था, यह बहुत ही पर्शान था, किकि आज घर से लेट निकला हुआ था, जाते जाते रास्ते में इसको जंगल के तरब से जाना होता था और धूब भी बहुत कड़ी थी, तो यह रेश्ट करते करते जा रहा था, ज जाते जाते क्लास रूम में पहुचा टीचर ने पुछा रोहन आज तुम लेट क्यूं हो गए रोहन बोला सौरी सर टीचर ने बोला सौरी से कोई काम नहीं चलने वाला रीजन बताओ क्या रीजन था जो तुम आज लेट हो गए प्रोहन उदास होकर बोला सर मेरा कुटा जो है आज खो गया है उसी को धुणने में मुझे लेट हो गई आचा ठीक है तुमने आज होमर किया है रोहन ने बोला सौरी सर मैं नहीं कर पाई टीचर ने बोला ठीक है जाओ तुम कूता ही दो रोहन रोने लगा और दोड़ते दोड़ते अपने घर के तरफ जाने लगा दोड़ते दोड़ते रोहन ठख गया था तो उसने कुछ रेष्ट करने लगा, अपने पैर को मारने लगा मीटी के तरफ और रोहन ने इदर उदर देखने लगा तब ही इसको अपना कूता दिखाई दिया तो रोहन ने बहुत खुस वा और कुछ देर तक देखने लगा अपने कूते को और फिर अपने पूते को लेकर अपने घर के तरफ जाने लगाए दोस्तों अगर मेरा वीडियो आप लोग को अच्छा लगे तो प्लीज मेरा चानल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक कर दिजेगा ऐसे ही वीडियो आपको मिलता रहेगा